अगले कॉलर हैं, बात कर लेते हैं। स्वागत है आपका। शाहीन, स्वागत है आपका।
नमस्कार मैम।
जी नमस्कार, कहाँ से बात कर रही हैं?
महाराष्ट्र।
जी सवाल कर लीजिए, बात कीजिए।
हकीम साहब से बात करनी। जी हकीम साहब से बात करनी।
जी शाहीन सलाम।
जी अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब।
वालेकुम सलाम। शाहीन भी है क्या तेरी ही इजाद, एक शेर याद आ रहा है।
जी। हकीम साहब मेरे चार सवाल थे।
जी चारों कर लीजिए, शेर मत सुना दीजिए।
जी चार सवाल से पहले मैं आपसे बताना चाहती हूँ कि मैं आपकी दो दवाई ले रही हूँ, गौन मोरिंगा और माजून आरके।
हम्म।
तो मैं गौन मोरिंगा तो पिछले पाँच महीने से ले रही हूँ अपने बालों के लिए, लेकिन मुझे कोई फ़ायदा नहीं है, तो अब मेरा गौन मोरिंगा ख़त्म होने को है।
हम्म।
तो मैं ये जानना चाहती हूँ हकीम साहब कि अब मैं घर में कोई ऐसा तेल वगैरह बना सकती हूँ जो मैं लगा सकती हूँ, क्योंकि मैं अब माजून मंगा रही हूँ तो गौन मोरिंगा नहीं मंगवा सकती हूँ। और मेरा दूसरा सवाल ये था हकीम साहब कि मैं आयुर्वेदिक शैम्पू के बारे में जानना चाहती हूँ कि उसे कैसे बनाना है और उसे इस्तेमाल कैसे करना है, जैसे हफ्ते में या रोज़।
ठीक।
तीसरा सवाल मेरा ये है हकीम साहब कि मेरे सर में डैंड्रफ बहुत है और जब भी मैं कंघा करती हूँ तो बाल टुकड़े टुकड़े निकलते हैं और डैंड्रफ के गोले गोले निकलते हैं सर में से।
हम्म।
और चौथा सवाल मेरा ये है हकीम साहब कि मैं माजून आर के ले रही हूँ तो जैसे मैं घी या घी से बनी हुई चीज़ें कोई खा सकती हूँ, और ये भी जानना चाहूँगी कि माजून आर के का पैक एक कितने दिन चलता है।
आपका दूसरा सवाल क्या था शाहीन?
हेलो? जी मेरा दूसरा सवाल ये है कि मैम के मैं आयुर्वेदिक शैम्पू बनाने का तरीका जानना चाहती हूँ, उसे कैसे बनाना है और उसे इस्तेमाल कैसे करना है, हफ्ते में या रोज।
ठीक है, ठीक है, ठीक।
और तीसरा सवाल, हेलो मैम।
ठीक है, ठीक है, आपके सारे सवाल लिख लिए गए हैं, लेकिन हकीम साहब सबसे पहले शेर आपसे ज़रूर सुनना चाहूँगी।
हम्म। वो एक शेर याद आ रहा था कि वो किसी का शेर था कि शाहीन जो होता है वो एक परिंदा होता है जो कबूतर का, जानवरों का शिकार करता है आसमान में और वहीं पकड़ता है, वहीं खा लेता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो किसी ने शेर कहा था कि शाहीन भी है क्या तेरी ही इजाद, शाहीन भी है क्या तेरी ही इजाद, मासूम कबूतर के बनाने वाले।
हम्म।
मतलब ये ऊपर वाले से कह रहे हैं कि तूने उसको भी बनाया है जो शिकार होता है और उसको भी बनाया है जो शिकार करता है।
जी। हम्म। बिल्कुल, बहुत खूब हकीम साहब। पहला सवाल है इनका कि गौन मोरिंगा और माजून आर केयर का इस्तेमाल ये कर रही हैं, लेकिन इन्हें घर का कोई तेल जानना है जिसका ये इस्तेमाल करें।
ठीक है, हाँ, तो लंबा सवाल था इनका।
जी।
माजून आर केयर आप खाएं, गोंद मोरिंगा खाने की ज़रूरत नहीं है। और जब ये माजून पाँच छः महीने आप खा लेंगे तो बालों की कमी को आप भूल जाएंगे। इतनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत आएगी कि बाल अपने आप दराज और ग्रोथ करेंगे, घने होने चाहिए। और एक माजून का डिब्बा बीस दिन के करीब चल सकता है।
और जो लोग कंजूसी खाते हैं उनको एक महीना भी चल सकता है। आपने ये भी सवाल किया था। और शिकाकाई, आंवला, रीठा और छोटी हड़। रीठा जो है ये कुदरती शैम्पू है, तो इन सबको ऐसे अपने हम वज़न लेके, जैसे सौ ग्राम लें तो सबको सौ सौ ग्राम लें और इसका पाउडर बना के एक लोहे के बर्तन में भिगो दें रात में, और सुबह में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ी देर अपने सर में लगाएं, इसमें मेहंदी भी लगा डाल सकते हैं अपनी ज़रूरत की। मेहंदी भी आजकल असली असली मिलती नहीं है, तो ये काला हो जाता है लोहे के बर्तन में, फौलाद से यानी लोहे से रिएक्ट करता है और ये काला हो जाता है। और जब ये आप अपने सिर में लगाते हैं आधा घंटा पौना घंटा, तो सर के बाल भी मेरे जैसे आपके होने लगेंगे, जैसे मेरे बाल हैं। और आप रोज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कभी-कभी भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये हज़ारों शैम्पू से अच्छा है और इसमें कुदरती शैम्पू मौजूद है।
डैंड्रफ बहुत ज़्यादा है, परत की परत उतरती है।
डंड्रफ के लिए एक घरेलू नुस्खा बड़ा अच्छा है। घी जो महिलाएं अपने घर में निकाल लेती हैं बालाई जमा कर कर के ना, उसका घी आप रात को खूब सर में लगाकर और सो जाया करें। कोई पॉलीपैक या इसकी कैप भी आते हैं, वो पहन के सो जाया करें। सुबह को गुस्ल कर लें यानी स्नान कर लें। अगर दो चार बार ऐसा करते हैं तो डैंड्रफ से निजात मुमकिन है।
जी, माजून आरकेयर का इस्तेमाल अगर ये कर रही हैं तो क्या घी का परहेज़ करना ज़रूरी है?
और नहीं, घी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूध और दूध से परहेज़ करें और खट्टी चीज़ों से परहेज़ करें तो फ़ायदा मुमकिन है।
चलिए, तो शाहीन आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए हैं। आपने घर का भी एक नुस्खा पूछा था, यानी कि आप घर में ही कोई तेल बनाना चाह रही हैं तो वो भी आपको बता दिया है हकीम साहब ने। तो लाभ उठाना चाहती हैं तो इन सारी बातों को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।